हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तू मैं चैनल और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं बहुत ही जादा हेल्दी यम्मी वेट लॉस रेसिपी ओट्स वीट रूट उत्पम सो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहां पे एक कप ओट्स ले लेंगे तो फिर हम इसको एक पौड में ट्रांसफर कर लेंगे इसे डालने के बाद अब हम इसमें अधा कप सूजी डाल देंगे अब हम इसको ओट पाउडर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको साइट पे रख देंगे तो एक छोटे ब्लेंडर में वन थर्ड का प्रफ्टी चॉप किया हूँ अनियन डाल देंगे एक गार्लिप क्लोप और एक छोटा पीस जिंजर का भी डाल देंगे एक बीट रूट काटके डाल देंगे अब इसमें थोड़ा सा धनिय डाल देंगे इसे डालने के बाद इसमें आधा कप पानी डाल देंगे और अब इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे जब तकि बिल्कुल स्मूर्थ एक पेस्ट में कनवर्ट नी हो जाएगा यह देखिए बीट रूट की वज़ा से इसका कलर कितना खूप सरोत और एकदम पेंक दिख रहा है अब हम इसको ओर्ट और सूजी मिक्चर में मिला देंगे अब आदा छोटा चम्मच धनिय पॉलर डालेंगे आदा छोटा चम्मच जीर पॉलर डालेंगे एक चम्मच नमक डाल देंगे और तीन बड़े चम्मच योगर्ट डाल देंगे अब इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है और देखिए अब इसमें आदा कप आनियो डाल देंगे और अच्छे से इसको हिला लेंगे अब हम इसको कवर करके 20 मिनट के लिए साइड पे छोड़ देंगे और अब यह 20 मिनट बाद देखिए हमारा जो यह जो बैटर है काफी थिक हो गया है तो इसमें थोड़ा सा पानी है मोर मिला लेंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है अमने इसमें तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए अच्छे से मिक्स हो गया अब इसको साइड पर रख देंगे अब एक बाउल में हाफ कप चॉपके और अनियन डाल देंगे हाफ कप चॉपके और कैपसिकम डाल देंगे हाफ कप चॉपके और टमेटो डाल देंगे और यहाँ पर मैंने थोड़े से 7-8 करी लीव्स लीएं ड्राई इसको भी क्रश करके डाल देंगे अगर आपके पास फ्रेश करी लीव्स हों तो आप भी यूज़ कर सकते हैं आदा छोटा चमच मस्टर सीज डाल देंगे बैटर बना रखा था उसमें एक सैशे इनो फ्रूट का डाल के उसमें थोड़े से दो चमच पानी डालेंगे उपर से और इसको मिक्स कर लेंगे इससे हमारा जोटपम है बहुत जादा एकदम फ्लफी बनेगा और सॉफ्ट बनेगा अब इसको अच्छे से हमने इसमें मिक्स कर लेना है अब उत्पम बनने के लिए तयार है तो एक पैन में थोड़ा सा हम ओयल स्प्रेट करेंगे अब इसमें तीन बड़े चमच बैटर के डाल देंगे और इसको स्पून की हेल्प से एकदम राउंड थिक शेव दे देंगे अब इसके ओपर थोड़ी सी टॉपिंग्स डाल देंगे कैप्सिकम अनियन टमैटो की इसे डालने के बाद हल्का हल्का ओयल इसके साइट्स पे लगा देंगे इस तरीके से स्कूल लगा देंगे थोड़ा थोड़ा उपर भी लगा देंगे और ग्यास का फ्लेम हमने मीडियम पर रखना है अब इसको धीरे से फ्लिप कर लेंगे और दोनों तरफ से गॉल्डन ब्राउन होने तक इसको हमने कुक कर लेना है अब इसको दुबारा से फ्लिप करेंगे यह देखिए यह हमारा हेल्दी ओर्ट बीटरूड उत्मम बनके तयार हो गया है तो इसको सर्फ करेंगे तो इसी तरीके से आपने बाकी उत्मम भी बना के तयार कर लेने हैं बहुत ही जादा टेस्टी हेल्दी वेट लॉस रेस्पी यह तो इसको यहां पर मैंने चटनी के साथ सर्फ किया है आप इसको योगर्ट केचप किसी के साथ भी खाना चाहे तो खा सकते हैं एक वर इसको ट्राइब कीजिए मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी मेरे चैनल को शेयर लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तब तक मैं मिलती हूं आपसे अगली वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ थैंक्स फॉर वाचिंग